तो दोस्तों ये आपका जो जंगल दिख रहा है वहाँ एक पत्थर है, देखिए मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। ये ये देखिए, इसी को हाथी पाथर बोलते हैं, हाथी पत्थर, ठीक है। तो ये दिन में पत्थर का रूप में हो जाता है और रात में दोस्तों ये पूरा गायब हो जाता है। तो दोस्तों मैंने जैसे आप लोगों को बताया था कि यहाँ घोड़ाबंधा में, मेरे घर से 250 किलोमीटर दूर हम लोग आ चुके हैं घोड़ाबंधा। यहाँ पे दोस्तों एक हाथी पाथर है, हाथी पत्थर, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ दिन में ए, पत्थर बन के रहता है और रात में वो पत्थर गायब हो जाता है, हाथी बन जाता है, हाथी ठाकुर। तो चलिए हम वहीं पे आपको ले चलते हैं, आप मज़ा लीजिए, एक एडवेंचर जगह है। बहुत ऊंचाई है दोस्तों, जीवन झोल हो जा रहा चढ़ते हुए, लेकिन घर से जब ऑन रोड बाइक में हम लोग 250 किलोमीटर आ सकते हैं तो यहाँ उठना भी कोई बड़ा बात नहीं है दोस्तों। चलिए हाथी पत्थर का दर्शन हो जाएगा आज। आपको देख के लग रहा कि बहुत सामने है, लेकिन जीवन झोल हो जाएगा अगर यहाँ चढ़ेंगे तो। ओह कितना मस्त हरियाली और नेचर घोड़ा बंधा में। देखिए पत्थर में इस इतिहास में कहा गया है ये जो पानी है ये पानी अमृत का काम करता है और ये पत्थर का ऊपर से निकलता है। मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अभी तो बहुत ही मेहनत से आ चुके हैं ऊपर। चलिए दिखाता हूँ ऊपर में और क्या है। देख लीजिए यहाँ टूरिस्ट लोग के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर होटल बना है। एक दिन का रूम रेंट है तीन हज़ार। दोस्तों देख सकते हो बहुत ही गड्ढा है और आगे टूरिस्ट प्लेस है, तो डर भी लग रहा है। शाम हो गया, हम लोग जैसे रात में निकले, ए, कल कल सुबह निकले थे हम लोग, अभी रात हो गया और रात में नो एंट्री है, जाने का नहीं है, क्योंकि बहुत ही शेर बाघ भालू जानवर भी इधर रहते हैं, बांदर उंदर रहता है दोस्तों। तो फिर भी रिस्क लेते हुए जा रहे, हो सके थोड़ा वायरल हो जाए। वीडियो को लाइक शेयर भी कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही मेहनत से बना रहा हूँ। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों लगभग पहुँच ही गए हैं। वो देखिए पत्थर, और मैं आगे दिखाता हूँ। चलिए देख सकते हो दोस्तों, मैं आपको सामने से दिखाऊंगा। दोस्तों फाइनली हम हाथी पाथर पहुंच चुके हैं। ये है हाथी पाथर। मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कैसे हाथी का नाम आया और हाथी पाथर है, और ये रात में गायब हो जाता है दोस्तों। यहाँ आठ बजे के बाद कोई भी टूरिस्ट नहीं रहता है, जो कि अभी टाइम होने वाला है। अभी छः बज रहा और दो घंटा में ये पत्थर गायब हो जाएगा। पत्थर नहीं है, हाथी पाथर है। हाथी रहता है इसमें, हाथी खुद स्वयं हाथी दिन में गायब, दिन में पत्थर बनता है और रात में हाथी बन जाता है। और इधर से सड़क में जो चलने वाले हैं दोस्तों, उनको भी हाथी का आवाज़ आता है, ऊ जो हाथी का आवाज़ होता है ना दोस्तों। चलिए दिखाता हूँ।
हाँ, हाँ। ये दोस्तों इंतजार की घड़ी ख़त्म। ये देखिए फाइनली वी आर पहुंचेंगे हाथी पत्थर। दोस्तों ये वाला देख लीजिए, अच्छा से तो आ नहीं रहा कैमरा से। और ये हाथी का बच्चा पत्थर है, छोटा हाथी है नीचे वाला, ठीक है। मैं फाइनली हाथी पत्थर पहुंच चुका हूं और यहाँ पे एक गुफा भी है जो, जो अन्याय के खिलाफ दोस्तों ड-, डसता है। वहाँ एक नागराज रहता है, नागराज विराट बड़ो नागराज रहता है दोस्तों, ढोंड़ जिसे कहते हैं, ढोंड़ ढमना, उसके अजगर दोस्तों, यहाँ अजगर भी रहता है। तो उसका गुफा देख लीजिए दोस्तों। और यहाँ पे जाना मना है तो मैं आपको कैमरा घुमा के दिखा देता हूँ। कैमरा घूमेगा कहाँ से हो यार। अच्छा कैमरा घूमने का ऑप्शन नहीं है, रुकिए मैं दिख-, देख सकते हो दोस्तों, यही है हाथी पाथर का जो नागराज रहता है अजगर, उसी का गुफा है दोस्तों। बहुत ही, अ, भयंकर गुफा है दोस्तों। मेरा हिम्मत नहीं हो रहा क्योंकि यहाँ से मेरे को नीचे कूद के जाना होगा, यहाँ जाने का अलाउड नहीं है दोस्तों। और मैं फिर भी यहाँ तक पहुँच चुका हूँ, बहुत सामने आ गया हूँ। ये देखिए गुफा में दोस्तों नागराज बाबा रहते हैं, ठीक है। यहाँ नाग रहते हैं, नाग। अगर गलत मैं, अ, सोच से आए हो तो आपको कुछ ना कुछ बहुत ही भुगतना होगा। देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए गुफा, ठीक है दोस्तों। ये अद्भुत जगह मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बोल, ये बोला, बाला बोलने भूल गया था दोस्तों। ये देखिए, ये जो पानी है ना दोस्तों, ये रात में हाथी ठाकुर जो पत्थर से हाथी बनता है वो पीने आते हैं यहाँ पे। देख लीजिए, आकृति देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए घेराव किया हुआ है इसका। यहाँ पे रात में पानी पीता है हाथी जी, ठीक है दोस्तों। अभी बहुत सुंदर हवा दे रहा है, पूरा मस्त। जो पसीना से लथपथ हो गया था गर्मी में चढ़ते चढ़ते, अभी पूरा रिलैक्स लग रहा है दोस्तों। और आज का ब्लॉग दोस्तों यहीं पे समाप्त करता हूँ। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे दोस्तों, और भी अच्छा अच्छा आपको गांव का चीज़ दृश्य दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, जय भोलेनाथ।